First walking street of India, yes आप लोगों ने सही सुना, ये है इंडिया की पहली वॉकिंग स्ट्रीट जो कि karnataka के bangalore city में है और कहाँ पर है और थाईलैंड में है, जैसा कि आप सभी को पता होगा। तो थाईलैंड वाली वॉकिंग स्ट्रीट तो आपने देखा ही होगा, लेकिन अब इंडिया की वॉकिंग स्ट्रीट देखने का समय आ गया है। तो चलिए चलते हैं आगे और इंडिया की मतलब bangalore की वॉकिंग स्ट्रीट में आपको दिखाता हूँ। इस स्ट्रीट का नाम है church street, जैसा कि वो सामने लिखा हुआ है church street, जो कि इंडिया की पहली वॉकिंग स्ट्रीट है, या फिर ये कहें bangalore की भी पहली वॉकिंग स्ट्रीट है, जो कि bangalore city के मध्य में स्थित है और कोरमंगला जहां की night club and pub bar है उसके बहुत ही पास है। तो अगर आप केरला की नहीं karnataka की नाइट लाइफ या फिर ये कहें bangalore की नाइट लाइफ देखना चाहते हैं तो आपको इस church street या फिर ये कहें वॉकिंग स्ट्रीट में ज़रूर ही ज़रूर आना चाहिए। तो चलिए चलते हैं अब आगे की तरफ और पूरी चीज़ों को दिखाने का प्रयास करता हूँ। ये church street बहुत ही फेमस है। अगर आप bangalore घूमने आ रहे हो और tourist places of Bangalore, visiting places of Bangalore, tourist spots in Bangalore search कर रहे हो तो आपके लिए church street बहुत अच्छी जगह है। ये यहाँ पर आके आप bangalore की नाइट लाइफ से अवगत हो सकते हैं, क्योंकि आप लोग हमेशा सर्च करते हो nightlife of bangalore, तो bangalore की नाइट लाइफ आपके सामने है। वो हैं दोनों ट्रांसजेंडर। तो रात में अभी फ़िलहाल ग्यारह बजे हैं और ट्रांसजेंडरों की भीड़ यहाँ पे लगना शुरू हो गई है। फ़िलहाल दो ट्रांसजेंडर मेरे पीछे भी थे। तो आप सोच सकते हैं कि अगर दो बजे के बाद यहाँ पर आओगे तो कैसा माहौल देखने को मिलने वाला है। और आगे चल के मैं आपको सब कुछ दिखाने का प्रयास करता हूँ। मतलब यहाँ पे ट्रांसजेंडर वगैरह नॉर्मल बात है इस स्ट्रीट पर। फिलहाल अभी जस्ट पाँच मिनट पहले बारिश हुई थी, इसलिए यहाँ पर लोग कुछ कम दिख रहे हैं आपको, लेकिन अभी आगे चलते हैं और आगे चल के आपको और कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स एंड इंटरेस्टिंग चीज़ें दिखाता हूँ। आपको bangalore की नाइट लाइफ ज़रूर देखना चाहिए, वो भी church street की नाइट लाइफ। दिन में भी यहाँ पे रंगारंग माहौल रहता है, लेकिन रात का रंगारंग माहौल आपको देखना ज़रूरी है। और ये है first walking street of India या फिर ये कहें वॉकिंग स्ट्रीट ऑफ bangalore. तो अगर आपको bangalore के और टूरिस्ट स्पॉट्स को देखना है और टूरिस्ट जगहों के बारे में जानना है तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.